हेलो दोस्तों मैं सोरो मली का आप सभी का टोपिक स्टड़ि में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के ओनलाइन टेस्ट में हम देखने वाले हैं सामन्य विज्ञान के टोप 35 कोईशन तो इन में से आप कितने सही कर पाएंगे वो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में इस टेस्ट को लगाने के बाद में बताईएगा और यहाँ पे आप लगतार जो वीडियोज अपलोड होती हैं उनका नोटिफिकेशन ले सकते हैं नीचे रैडिकल के बटन को दबा करके बैल आइकन को ओन करके और यह टाइमिंग है वीडियो की करन्ट फिर सुबह 7 बजे रीजिनिंग 2 पर आपके 3 बजे महत की वीडियो रात को 9 बजे और ओनलाइन टेस्ट अलता आपको 10 बजे तो आप इन सभी वीडियो का नोटिफिकेशन ले सकते हैं टाइम पे और इन सभी एक्जाम के लिए ओनलाइन टेस्ट भी अवलेबल है तो आप ये 20 टेस्ट 120 रुपे में और URPF SI के 20 टेस्ट 119 रुपे में परचेज करके प्रैक्टिस कर सकते हैं तो चलिए स्टाट करते हैं आगर आपको कुशन दिखा जाएगा जो भी आपको राइट आटा होगो तो उसे कमेंट बोक्स में पता दीजिएगा तो है पर स्ट का राइट अटा से 10 सेकंड दी जाएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्कुल सही आंसर है अगर आप option C के साथ में जा रहे हैं question number 1 का right answer C हो जाएगा question number 2 question number 2 का right answer अगर आप option D लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है तो option D is the right answer question number 3 3 का right answer B अगर आप यहाँ पे option B लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही answer है question number 4 देखिए यह test मैं इसलिए इस type से लेता हूं कि ताकि आपको बिल्कुल अपना exam का जो pattern आपके exam में आएगा उस तरीके से आपको test देने का मुखा मिल सके 4 का right answer अगर आप यहाँ पे option D लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है option D is the right answer question number 5 बहुत important question है और आपको सभी को पता भी होगा इसका question number 5 का right answer ए बिल्कुल सही है तो अगर आप option लगा रहे हैं question number 6 तो बिल्कुल सही है यहाँ पे अगर आप 6 का right answer भी लगा रहे हैं अगर टेस्ट पसंद आ रहे हैं तो प्लीज टेस्ट को like और share तो जरूर करिएगा question number 7 साथवे का right answer आपका हो जाएगा option B question number 8 तो right answer आपका D हो जाएगा बिल्कुल सही है अगर आप option D लगा रहे हैं question number 9 तो 9 का right answer यहाँ पे option C हो जाएगा अगर आप option C के साथ में जा रहे हैं अगर आप इस टेस्ट में कोई भी change या कोई भी बदलाब चाहते हैं तो आप मुझे comment box में साथ ही साथ बताते रहेगा question number 10 तो 10 का right answer यहाँ पे option A बिल्कुल सही है question number 11 11 का right answer क्या रहेगा अगर टेस्ट पसंद आ रहे हैं तो please like जरूर करिएगा जो भी right answer आप से आता को इसका comment box में answer भी जरूर दीचेगा 11 का right answer यहाँ पे हो जाएगा option C जो की बिल्कुल सही है question number 12 question number 12 question number 12 का right answer यहाँ पे अगर आप option D लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है question number 13 question number 14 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 option C अगर आप लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही answer है question number 15 question number 15 तो यहाँ आप सभी को पता होगा 15 का right answer यहाँ पे बिल्कुल सही है option D right answer हो जाएगा question number 16 question number 14 16 का right answer आपका option भी सही answer है question number 17 question number 17 17 का राइट आंसर यहां पर अगर आप option C लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है question number 18 यहां पर 18 भी एक अच्छा कुशन है और 18 का राइट आंसर यहां पर D हो जाएगा question number 19 sorry यह भी एक अच्छा कुशन है जो repeated रहता है और यहां पर 19 का राइट आंसर ओप्शन D हो जाएगा question number 20 अगर आपने यहां तक टेस्ट लगाया है और आपको टेस्ट अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक करिएगा अगर कुछ चेंजिस जाते हैं तो comment बोक्स में जुरूर बताएगा तो यहां पर 20 का देखे right answer अगर आप option C लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही answer है 21 और इसकी पीडियाप आप डाउनलोड कर सकते हैं topic study के telegram चैनल से जिसका link की नीचे description box में दिया गया है या फिर आप direct topic study का telegram पे जाके सर्च करिएगा तो वापे मिल जाएगा तो 21 का right answer यहां पे option D बिल्कुल सही answer है 22 आदे से ज़्यादा test आपका हो चुका है तो जितना test बचा उसको भी लगाईएगा और फाइनल में बताईगा कि आपका score कितना रहा है 22 का right answer यहां पे अगर आप option B लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही answer है 23 sorry 23 का right answer यहां पे रहेगा option D 24 अच्छा question है यह भी तो बिल्कुल सही answer है अगर आप 24 का right answer B लगा रहे हैं तो B is the right answer 25 और इसके बाद आपके 10 question और रहे गए हैं जो कि बहुत important है अगर आपने test को यहां तक लगाए है तो आगे तक भी वीडियो को जरूर देखेगा 25 का right answer यहां पे बिल्कुल सही है अगर आप option C लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है 26 बहुत ही अच्छा question है यह और बहुत ही simple भी है यहां पे C बिल्कुल सही answer है सभी को पता भी होगा इसका answer 27 और 27 का right answer यहां पे A रहेगा बिल्कुल सही है A is the right answer 28 28 और 28 का right answer यहां पे रहेगा option D 29 आशा करता हूं कि आपको test बिल्कुल पसंदार होगा 29 का right answer यहां पे 3 ऑप्शन सी हो जाएगा कोउमेन नमबर 31 अगर आप चाहते हैं इस टाइब की टेस्ट आपको मिलते रहें तो प्लीज कमेंट बोक्स में जाद जाद बताएगा यहाँ पर question miss हो गया I think यहाँ पर 30 question कोई बात नहीं 31 का right answer देखें यहाँ पर रहेगा option D 32 तो 32 का यहाँ पर right answer बिल्कुल सही है अगर आप option B लगा रहे हैं 33 तो आपको पता होगा देखें पकसी उड़ते हैं तो इसलिए यहाँ पर उनकी जो हड़ी होती है वो बहुती मतलाब हलकी होती है खोकली होती है तो यहाँ पर right answer यह रहेगा 34 तो यह भी एक अच्छा कोशन है और कहीं बार आ चुका है यह आर्पे अप में भी कोशन आ चुका है और 34 का right answer यहाँ पर रहेगा option C 35 35 का right answer यहाँ पर रहेगा बिल्कुल सही है अगर आप option D लगा रहे हैं देखिए यहाँ पर कोशन थे आज के टेस्ट में 35 बट एक कोशन मिश हो गया तो टोटल आपके 34 कोशन हो गये तो 34 में से आपने कितने सही किये तो प्लीज यह तो मुझे कमेंट बोक्स में भी बताइए और जितने भी आपसे right answer आते हैं उनका कमेंट बोक्स में आप जवाब साथ ही साथ दे सकते हैं बाकि अगर आप चाहते इस ताइप के टेस्ट आपको लगातार मिलते रहे तो वी प्लीज स्टार्ट की है math के 100 questions, reasoning के 200 questions जिसमें आपको बहुत ही help मिलने वाली है तो अगर आपको questions एक्जाम से पहले पहले देख लेते हैं और यहाँ पे जो online test available मैंने करा हैं आपको उनके सभी के link नीचे description box में वहाँ से जाके आप उन्हें purchase कर सकते हैं और उन्हें test को